हाई गाइस अब भी हम बात करने वले हैं कि हमारा एंचिस क्याब हम कैसे सटिंग करेंगे यह हमारा एंचिस का प्याब और यह हमारा पम पम और यह एंचिस का ब्याच। पहले हम इस склад को लेना है। और इसमें एक आपको एसिए तरफ देखाई देगा इसको इसके उपर हम यह यह देच में कि पीन लगा है उस पीन को निकल देना है इसके बाद हम यह इसमें यह वोल नहीं करना है हम इसमें दो मार्क देना है आई कि यह सब्सक्राइब हम देखते हैं क्या होता है कि सिधे बिल्कल सिधे कि देखते है तो थोड़ा थोड़ा देल लग जाता है इसको होल करने में कि देख लिया ना हम यहां पर एक होल यहां पर एक होल हो गया इसके बाद हम मार्क हो गया इसके बाद एक एक सीजर लेना है आपको कि यह होल कर देना है कि यहां रहु झांट हुआंगे। मुण हब लग कि यहां fill झाल झाल कर दो हों फो यह जदा बड़ा नहीं करना है बर्ना आपका ब्याच ही लेगा हम को ओ गजया यह जो हमारा नहीं है इसमें कि इस तरह लगा दना है अब को इस तरह लगा दना है ठीक है इस तरह आप उसके बाद हम जो छेद किये है उसमें दिखते है थोड़ा देर जब हो यह थोड़ा यह पंपं थोड़ा गोल जद्धा गोल है ना उसके लिए दिखते हो रही है तो यह हबे आगये रागे दूसरा को अबसरा किया है मुझाने नहीं की पेली हम दूस्त आप है यह दूसरा है यह तरह आप दिखिये दिखिये यह हो गया थोड़ी तो दिक्कत होगी ना उसके बाद यह दो हो गया रुख जाए यह जादा बड़ा होल कर देना है उसके बाद यह अच्छा रहेगा क्यों तुछी ला रहा है क्यों तुछी ला रहा है अब हम यह जो पीन निकल थे बैच यह वह आपको लेना है और इसमें तुछी यह पीन जादा हरा कि बड़ाना है थोड़ी यह पीन जादा हरा कि बड़ाना है अब हम इसमें वह जा चुकी है और इस होल में बजाएगा है चले दिखती है पर इसमें निकल दो हुआ चल्यश्यश्यश्यश्यश्यश्य गशे मार्ड़ी हम इसमें प्रण धृड़ भीन तो अब अब हम दूनों दूनों बॉई जा चुकी है उसके बाद हम यह आप er वह इसलिए है कि हम जब कैप पेहनेंगे यह हमारा सीर पे ना लगने के लिए यह यह दिख लिजिए आपका यह हो गया है अब हम पेहनेंगे और यह जो है ना आपका सेर के साइज में आप यह छोटा वड़ा कर सकती है अब हम इसको पेहनेंगे दिखती है अब हमारा यह आपकी सबसे आपे छोटा वड़ा कर सकती है और मेरा वीडियो लाइक सब्सक्राइब भी कर देना